नमस्कार दोस्तों क्लास सेवन्त महराश्टेट बोर्ड मैथेमाटिक्स चैप्टर नमबर फाइव ऑपरेशन्स और रैशनल लंबर्स प्रैक्टिस से ट्विंटी टू कुश्चन नमबर अभी टू हमें लेना है कुश्चन नमबर फर्स्ट तक इसके जो पहले वीडियो हो चुके है उसमें कुश्चन हो चुके है तो कुश्चन नमबर टू क्या है देखिए तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को अनुरोद है कि चैनल को सब्सक्राइब करें बिल एकॉन प्रेस करें लाइक और शेयर करें तो ठीक है अभी हम शुरू करते हैं सेवन बाइ एलेवन माइनस त्री बाइ सेवन अब हमें सब्ट्रेक्शन करना है चाहे एडिशन हो या सब्ट्रेक्शन हमें डिनामिनेटर इकॉल होना चाहिए अगर नहीं है तो या तो cross multiply करिए या तो denominator का LCM लिजे अब 11 और 7 इन दोनों में common factor 1 है अगर 1 चोड़कर कोई दूसरा factor होता है इनका तो हमें LCM लेना है अगर नहीं है 1 मतलब कोई भी common factor नहीं है तो cross multiply करना है 11 और 7 दोनों भी prime numbers है तो इनका कोई भी common factor नहीं है तो हम cross multiply करके इसे solve करेंगे तो 7 इन्टु 7, 49 माइनस cosine माइनस इरखना है 11 इन्टु 3, 33 और दिनॉम नेटर में दिनॉम डिस का multiplication लिखना है तो 11, 7 जा 77 और 49 माइनस 33 9 माइनस 3, यह होगा 6 और 4 माइनस 3, यहापे होगा 1 divided by 77 next question है 13 divided by 36 माइनस 2 by 40 अब दीके 36 और 40 इन दोनों को common factor 2 आता है 2 से दोनों को divided होता है तो हमें क्या करना है इसका LCM लेना है इन दोनों का LCM लेना है तो दोनों नमबर्स को 2 से divided होगा 2 1s आ 2, 2 8s आ 16, 2 2s आ 4, 2 0s आ 0 फिर दोनों को 2 से divided होगा 2 9s आ 18, 2 10s आ 20 अब हमें इन सब का multiplication करना है तो 2 2s आ 4 4, 9s आ 36, 10s आ 360 तो इन सबी का multiplication 360 मतलब इन दोनों नमबर्स का LCM 360 आ गया तो 36 को हम अगर 10 से multiply करेंगे तो 360 तो 36 का जो numerator है 13 उसे भी 10 से multiply करना है 10 into 13, 130 माइनस अब 40 को 4 9s आ 36 40 को 9 से multiply करेंगे तो 360 आता है और जो answer है और जो answer है वो हमें मिल जाएगा तो 10 माइनस 8, 2 यहां पर रहेगा 2 2 माइनस 1, 1 और यहां का 1 112 आट पर 360 अब 112 और 360 इन दो नूमर्स को 2 से डियाड होता है देखे यहां पर 2 by 40 है तो 2 और 40 इन दोनों को भी 2 से डियाड होता है अगर हम यहां पर 2 से डियाड करेंगे तो यहां पर simplest form मतलब यहां पर 2 से डियाड करने की जरुवत नहीं होती तो ऐसे ही देखे cross multiply करेंगे तो अभी हमें 2 इंटू 2, 4, 4 इंटू 2 8 से numerator और denominator को डियाड करना पढ़ सकता था लेकिन जो अभी 4 से तो हमने LCM लिया है तो इसका मतलब भी 4 से डियाड करने की जरुवत यहां पर नहीं पढ़ी है तो अब हमें 2 से डियाड करना होगा numerator और denominator को 2 5 जा 10 11 माइनस 10 1 12 2 6 जा 56 डियाड बाए 2 से डियाड करेंगे यहां तो 4 से डियाड हो रहा है 4 से डियाड हो सकता है numerator और denominator को तो ठीक है अभी पहले 2 से डियाड करेंगे 2 11 2 2 8 जा 16 2 0 जा 0 और फिर इन दो नूमर्स को फिर 2 से डियाड हो रहा है तो 2 2 जा 4 2 8 जा 16 फिर 2 से डियाड करें 2 9 जा 2 0 जा और 2 से डियाड होगा फिर 2 से डियाड करें 2 1 जा 2 2 4 जा 8 डियाड बाई 2 45 जा 90 तो 14 डियाड बाई 45 यह अंसर होगा Question number 3 है 1 integer 2 बाई 3 माइनस 3 integer 5 बाई 6 तो पहले हमें improper fractions में दोनों numbers को convert करना है तो 3 बन जा 3 3 प्लेस 2 5 डियाड बाई 3 माइनस 6 3 जा 18 18 प्लेस 5 23 डियाड बाई 6 अब 3 और 6 का common factor 3 आता है तो हमें यहाँ पे LCM लेना है 3 और 6 का जो LCM होगा वो होगा 6 तो 3 तूजा 6 5 तूजा 10 माइनस 6 बन जा 6 23 बन जा 23 तो 10 माइनस 23 यह होगा माइनस 13 डियाड बाई 6 अब यह माइनस 13 कैसे होगा इन दोनों numbers में addition यह subtraction का rule यूज़ करना है तो rule क्या है अगर same sign है तो addition करिये different है तो subtraction और greater number का sign 23 का sign माइनस 10 का plus तो अलग-अलग sign है तो subtraction 23 माइनस 10 13 और greater number का sign माइनस 13 बाई 6 यह answer होगा question number 4 है 4 integer 1 by 2 माइनस 3 integer 1 by 3 अब यहाँ पे फिर से दो numbers को हमें improper fractions में convert करना होगा 4 to the 8 8 plus 1 9 divided by 2 माइनस 3 into 3 9 9 plus 1 10 divided by 3 अब 3 और 2 में common factor 1 चोड़ कर कोई भी है नहीं तो cross multiply करें 9 3 जा 27 minus 10 2 जा 20 और 2 3 जा 6 तो 27 minus 20 numerator में होगा 7 divided by denominator में होगा 6 7 by 6 अगर हम 7 को 6 डिवाड करेंगे तो यहाँ पे 6 बन जा 6 7 minus 6 1 divided by 6 तो 1 integer 1 by 6 यह भी answer correct है और यह भी यह दोनों में से कोई भी आप answer जो है वो लिख सकते हैं या दोनों भी हम लिख सकते हैं answer में question number 3 है multiply the following rational numbers अब multiplication का rule है कि numerator से numerator को multiply denominator से denominator को और अगर cancellation होता है एक number numerator का दूसरा denominator का अगर इन दो numbers को same number से 1 चोड़ कर किसी या 0 चोड़ कर किसी number से divide हो रहा है तो पहले divide करिए फिर multiply करिए अब यहाँ पे 3, 2, 5 11 सभी numbers prime numbers हैं तो यहाँ पे किसी से भी किसी number को divide नहीं होगा वह चोड़ कर तो हमें directly multiply करना है तो multiply होगा numerator का numerator के साथ और denominator का denominator के साथ तो 3 into 2 6 numerator का multiplication numerator में लिखना है denominator का multiplication denominator में लिखना है 11 5 जा 55 second question देखे 12 upon 5 into 4 upon 15 तो यहाँ पे numerator में 12 और denominator में जो 15 है इन दो numbers को 3 से divide होता है दोनों को भी तो पहले हमें cancellation करना है 3 4 जा 12 3 5 जा 15 अब numerator में 4 और 4 denominator में 5 और 5 denominator और denominator में हमें cancellation नहीं करना है cancellation करना है एक number numerator का दूसरा denominator का 4 4 और 5 5 4 और 5 इन दोन numbers को किसी भी number से divide नहीं होता 1 चोड़ के तो अब हमें directly multiply करना है तो numerator का multiplication numerator के साथ और denominator का denominator के साथ तो 4 4 जा 16 5 5 जा 25 16 अपन 25 यह answer होगा question number 3 देखिए minus 8 by 9 into 3 by 4 अब 4 और 8 इन दो numbers को 4 से divide नहीं होता है तो 4 जा 4 4 जा 8 minus जो sign है 2 के साथ यहां पर होगा minus 2 3 और 9 इन दो numbers को 3 से divide होगा 3 जा 3 3 जा 9 अब देखिए 4 positive है तो minus divided by plus answer minus ही होगा इसलिए यहां पर minus 2 साथ में होगा अब cancellation हो चुका है minus 2 into 1 minus 2 divided by 3 into 1 3 minus 2 by 3 answer होगा 0 by 6 into 3 by 4 अब देखिए अगर 0 multiplication में आ रहा है तो 0 को किसी भी number से हम अगर divide करते हैं तो answer 0 ही आता है और 0 से अगर 0 से किसी number को हम multiply करते हैं तो answer 0 ही आएगा 0 को किसी भी number से divide करिए answer 0 ही आएगा और 0 से किसी भी number को multiply करिए तो answer 0 ही मिल जाएगा तो हमे answer आएगा 0 next question number 4 है write the multiplicity inverse multiplicity inverse हमें लखना है आप देखें multiplicity inverse क्या होता है कि समझो हमने एक number ले लिया है A upon B तो A upon B को कौन से number से multiply करने के बाद answer multiplicative identity 1 होता है 1 answer आ जाएगा तो वो number होगा B upon A बी बी कैंसल, ए, ए, कैंसल तो 1 x 1 1 x 1 1, 1 x 1 1 answer 1 हो जाएगा तो जो भी नबर दिया गया है उसमे हमें numerator में जो denominator में जो denominator में हैं उसे denominator में लिख कर जो number form होगा वो number उस number का multiplicative inverse होगा तो a x b का multiplicative inverse b x a होगा, अब यहाँ पे sign जो है वो change नहीं होता अगर plus है तो plus ही रहेगा minus ही रहेगा क्या कि minus into minus—plus हो जाएगा तो multiplicity in regards में क्या करना है numerator और denominator में सिर्फ exchange करना है sin as it is रखना है तो तो बाई 5 का multiplicity in-n appreciative होगा 5 numerator में होगा 2 denominator में आएगा 5 बाई 2 minus 3 बाई 8 का multiplicity in answers 3, minus 17 divided by 39 का multiplicity inverse होगा, negative 39 divided by 17 अब 7 का denominator कुछ भी नहीं है, मतलब 1 होता है, किसी भी number का denominator अगर कोई number नहीं है तो 1 होता है, तो 7 by 1 का multiplicity inverse होगा 1 by 7, अब यहां पे mixed fraction दिया गया है minus 7 integer 1 by 3 अब जो minus sign होता है, वो 7 integer 1 by 3 का होगा तो पहले हमें इसे improper fraction में convert करना होगा, 7 into 3 21 plus 122 divided by 3, और यह negative number, अब इस number का multiplicative inverse तो हम यहां पे लिख सकते हैं multiplicative inverse of multiplicative inverse of minus 22 22 by 3 is minus, minus को minus से लिखना है, 3 divided by 22 बहुत से बच्चों ने, बहुत से बच्चे ऐसे answer लिखते होगे, मैंने देखा है, कि minus 22 by 3 का जो multiplicative inverse है, उसे equal to करके यहां पे minus 3 by 22 इसे अंसर लिख देते हैं बहुत से बच्चे, तो यह सरसर गलत है, क्यों गलत है, क्योंकि minus 22 by 3 और minus 3 by 22 यह equal numbers नहीं है, यह एक दुसरे के multiplicative inverse है, तो इन्हें हमें equal लिखना नहीं है, यह द्यान रखिए, तो इस वीडियो में इतना ही, अब एक question जो है, practice 22 का रहे गया है, वो हम आगे आने वाले वीडियो में cover करेंगे, question number 5 है, carry out the divisions on rational numbers, तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए,